तो इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग पाइथन के अंदर यानी कि Flask का यूज़ करके हम लोग किस तरीके से एक प्रोजेक्ट बना सकते हैं जिसके अंदर हम लोग इमेजेस अपलोड करेंगे, उसको डाउनलोड करेंगे और उसको हम डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये सब कुछ हमारा Flask के अंदर होने वाला है, यानी कि Python का यूज़ करके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक फ़ाइल क्रिएट कर लेते हैं जिसका नाम हम लोग रखेंगे app dot P Y करके। अब इस ऐप डॉट पी वाई के अंदर सबसे पहले आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा Flask को। तो आप यहाँ पर लिखोगे फ्रॉम Flask इंपोर्ट आपका Flask हो जाएगा। अब इस Flask का आपको एक इंस्टेंस बना रहेगा, तो आप इस तरीके से आप जो बनाएंगे और यहाँ पर आप जो है नेम आप पास कर देंगे। अब इसको अगर आपको रन करना है तो रन करने के लिए आपको चेक करना पड़ेगा कि if name जो है वो इक्वल अगर होता है आपके मेन के, तो आप क्या करो, आप यहाँ पे ऐप डॉट रन आप यहाँ पे कमांड रन कर सकते हो, जिसके अंदर आप जो है डीबग मोड आप जो ऑन भी कर सकते हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पर लिखना रहेगा डीबग ट्रू करके। ओके, अब आपने यहाँ पे इंस्टेंस बना लिया। अब आप यहाँ पे आ, इसके राउट्स आप जो डिफाइन कर सकते हो। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना रहेगा ऐप डॉट राउट। मान लीजिए आपका होम पेज है तो आप इस तरीके से आप लिखेंगे और यहाँ पे आप एक फंक्शन बना लेंगे। तो फंक्शन का मान लीजिए मेरे मेरे केस में यहाँ पे इंडेक्स है तो मैं यहाँ पे इंडेक्स लिखूंगा और यहाँ पर हम लोग रिटर्न कर देते हैं सिर्फ हाई लिख करके। ओके, इसको सेव करते हैं और अगर इस फाइल को अगर आपको रन करना है तो आपको यहाँ पर लिखना रहेगा Python app dot P Y करके। ओके, देखिए सर्वर यहाँ पर आपका स्टार्ट हो चुका है। अब मैं अगर ब्राउज़र पे चलता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर करता हूँ अगर मैं इसको रिफ्रेश, तो देखिए यहाँ पर हाई आपको दिख रहा है, राइट, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, अब हमें क्या करना है कि यहाँ से हमें एक टेम्पलेट यहाँ से रिटर्न करना है, यानी कि इंडेक्स फाइल। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक फोल्डर आपको क्रिएट करना पड़ेगा जिसका नाम आप रखेंगे यहाँ पे टेम्पलेट्स करके। इसके अंदर आप index dot H T M L आप फाइल बना सकते हो। तो आपको यहाँ पर लिखना रहेगा index dot H T M L और यहाँ पर फिर आप एच टी एम एल के कोड आप लिखेंगे, है ना। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर डब्ल्यू थ्री स्कूल से हम एक सी डी एन उठा लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे फॉर्म की सी डी एन है तो मैं यहाँ पर जाता हूँ, बूटस्ट्रैप फोर हम लोग यूज़ कर रहे हैं और यहाँ से मैं क्या करता हूँ ट्राई इट योर सेल्फ, और यहाँ से जो भी इसकी सी डी एन मिल रही है मैं इसको कंट्रोल ए और कंट्रोल सी कर लेता हूँ। यहाँ पर आएंगे और इसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। इसको सेव करते हैं। अब जो भी ये आपकी एच टी एम एल है अब ये रन हो पाएगी हमारी। तो यहाँ पर इस, इसका हम टाइटल रख देते हैं। टाइटल के लिए जैसे कि मैंने यहाँ पर रख दिया Python image gallery. Okay, इसको सेव करते हैं। अब हम इसको ऐप डॉट पी वाई से हम इसको लोड करने की कोशिश करते हैं। तो इसको लोड करने के लिए आपको रेंडर टेम्पलेट आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर लिखेंगे रेंडर टेम्पलेट इस तरीके से, और यहाँ पर आप जब पास कर देंगे उसका नाम जो कि है index dot H T M L करके, ठीक है। इसको आपको यहाँ पे इंपोर्ट भी करना रहेगा, तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर सकते हैं और इसको यहाँ पर आप जो है पेस्ट कर लेंगे।
ओके, इसको सेव करते हैं, वापस से ब्राउज़र पे चलते हैं। यहाँ पर अब मैं करता हूँ इसको फिर से रिफ्रेश, तो देखिए आपको यहाँ पर एक फॉर्म दिख रहा है अच्छा खासा, राइट। इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं अब। आ, इसको मॉडिफाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं कि एक रॉ क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं लिखता हूँ रॉ और यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर लेते हैं, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर इस तरीके से। अब यहाँ पर हो जाएगा कॉल एस एम, मान लीजिए सिक्स का है और यहाँ पे फिर आपका जो ये फॉर्म है ये उठ के आपको वहाँ पर चला जाएगा। तो मैं यहाँ से फॉर्म को यहाँ से उठा करके इसके अंदर डाल देता हूँ। अब इस फॉर्म के अंदर हमें बहुत कुछ नहीं चाहिए होगा, जैसे कि हमें यहाँ पे पासवर्ड वगैरह का जो फालतू का दे रखा है इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। बटन यहाँ पे सबमिट हो गया और यहाँ पे हम लोग इसको डार्क कर देते हैं। यहाँ पे ईमेल है आपका, बल्कि हमें यहाँ पे क्या चाहिए होगा, यहाँ पे फाइल चाहिए होगी, है ना। तो आप यहाँ पे बोल सकते हैं इमेज या सेलेक्ट इमेज, जो भी आप लिखना चाहें। और यहाँ से जो टाइप है वो उसका फाइल होने वाला है, है ना। और यहाँ पे ये हमारी मान लीजिए इसका नाम हमने रखा आ, फाइल करके ही, तो हमने ईमेल को यहाँ से सेलेक्ट किया और हमने यहाँ पे रख दिया फाइल, है ना, इसका नाम जो है। ओके, यहाँ से प्लेस होल्डर हम यहाँ से हटा देते हैं और जो इसका नाम है, जिस नाम से आप इसको एक्सेस करोगे तो इसका नाम भी आप यहाँ पे फाइल दे सकते हो। ओके, आप इसको सेव करें और वापस से अगर आप ब्राउज़र पे चलते हैं, इसको करते हैं रिफ्रेश, तो देखिए कुछ इस टाइप का आपको इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ इमेज, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं इमेज, उसको सबमिट करेंगे और ये यहाँ पे सेव हो जाएगी। ओके, परफेक्ट। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से जैसे ही वो इमेज को सेलेक्ट करे वैसे ही वो एक यूआरएल को हिट करे। अब उस यूआरएल के लिए आपको मान लीजिए आपने यहाँ पे एक यूआरएल बनाया जो कि अपलोड्स करके, और यहाँ पे आप उसका मेथड आप डिफाइन कर दोगे जो कि होगा आपके केस में यहाँ पे पोस्ट करके। ओके, इस तरीके से। अब ये जो अपलोड्स है इसको आपको ऐप डॉट पी वाई के अंदर अब आपको बनाना पड़ेगा, है ना। तो इसके लिए आप जो क्या करोगे कि आप एक नया मेथड आप यहाँ पे राउट आप जो डिफाइन करोगे। तो इसी के नीचे हम लोग कर लेते हैं अपलोड्स के लिए। तो आप यहाँ पे लिखोगे ऐप डॉट राउट और यहाँ पे मान लीजिए है आपका अपलोड्स करके। ओके, आप यहाँ पे मेथड्स आप जो डिफाइन करोगे, आप मेथड्स के अंदर आप जो है पास करोगे, एक सेकेंड, मेथड्स आप यहाँ पे एक जो है लिस्ट आप पास कर दोगे और उसके अंदर आप जो पोस्ट आप डिफाइन कर दोगे, बिकॉज इसके अंदर सिर्फ पोस्ट मेथड के थ्रू आप जो है एंट्री मार सकते हो। अब आप यहाँ पे मान लीजिए आपने अपलोड्स नाम से एक मेथड बनाया आपने, अब इसके अंदर आप जो चेक कर सकते हो कि if request dot method equal अगर पोस्ट होता है तो उस केस में वो क्या करेगा कि वो यहाँ पे इमेज को यहाँ पे अपलोड करेगा, है ना। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि प्रिंट अपलोड इमेज इस तरीके से। अब ये जो रिक्वेस्ट है ये हमने यहाँ पे इंपोर्ट नहीं किया हुआ है, तो हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे रिक्वेस्ट करके। ओके, अब इसको सेव करते हैं, वापस से ब्राउजर पे चलते हैं, इसको करते हैं एक बार फिर से रिफ्रेश। यहाँ से हम लोग एक इमेज सेलेक्ट करते हैं, अब मैं इसको सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ देखिए एरर दे रहा है, बोल रहा है कि uploads did not return a valid response, बोल रहा है कि ये कोई वैलिड रिस्पॉन्स यहाँ से रिटर्न नहीं कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे प्रिंट करने के बजाय हम इसको रिटर्न कर देते हैं इस तरीके से। हम इसको सेव करते हैं, वापस से इसको करते हैं एक बार फिर से रिफ्रेश। देखिए अपलोड इमेज परफेक्ट, यानी कि अब ये हमारे जो यू आर एल है वो काम कर रहा है। अब हमें यहाँ पे अपलोड के लिए काम करना पड़ेगा। तो अब अपलोड के लिए क्या होगा कि आपको डेटाबेस की भी जरूरत पड़ेगी, बिकॉज आप चाहोगे कि आप उसके अंदर आप जो है डेटाबेस के थ्रू आप जो है वहाँ पे सेव भी करते रहो। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं Flask एसक्यूएल एल्केमी के थ्रू। तो आपको यहाँ पे लिखना from Flask SQL Alchemy import SQL Alchemy, है ना। अब आपको इसका एक इंस्टेंस बनाना रहेगा। तो ऐप डॉट कॉन्फिग के अंदर सबसे पहले आप जो कॉन्फ़िगरेशन आप जो कर दोगे SQL Alchemy database U R I, और यहाँ पर आप जो पाथ दे दोगे उसका डेटाबेस डॉट डी बी इस तरीके से। फिर ऐप डॉट कॉन्फिग मॉडिफिकेशन जो होगा वो उसका यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। आप यहाँ पे लिखोगे ऐप डॉट कॉन्फ, फिर आप यहाँ पे फोल्डर आप जो डिफाइन कर दोगे जो कि होगा अपलोड के अंदर अपलोड्स करके। ओके, यहाँ पे ये हमारा कैपिटल रहेगा। तो यहाँ पे क्या किया आपने, आपने यहाँ पे डेटाबेस आपने डिफाइन कर दिया कि कौन सा होने वाला है। अभी यहाँ पे डेटाबेस क्रिएट नहीं हुआ है, वो हो जाएगा जल्दी ही एसक्यूएलाइट का। और S SQL Alchemy track modification, यानी कि हम जो मॉडिफिकेशन करने वाले हैं, और यहाँ पे अपलोड फोल्डर के अंदर हमने डाल दिया कि भाई यहाँ पर हम लोग चीज़ें अपनी अपलोड करने वाले हैं। तो यहाँ पर कोई अभी अपलोड्स नाम का कोई एक फोल्डर नहीं है, ठीक है, वो भी हम यहाँ पे बना सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक जो फोल्डर बना दोगे जिसके अंदर आपकी इमेजेस स्टोर होके चली जाएंगी अपलोड्स फोल्डर के अंदर, ठीक है। ओके, अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर सबसे पहले आपको एक मॉडल भी आपको बनाना पड़ेगा जिसके अंदर आप जो है आ, सभी इमेजेस आप जो अपलोड करोगे। तो आप यहाँ पे एक जो क्लास बना सकते हो जो कि होगा आपकी फाइल के नाम से, है ना। तो अभी हमने डीबी का इंस्टेंस भी नहीं बनाया, तो आप यहाँ पे डीबी आप जब बना सकते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है एसक्यूएल एल्केमी और आप यहाँ पे ऐप पास कर दोगे। अब आप डीबी का यूज़ करके आप एक मॉडल आप यहाँ पे बना सकते हो। तो मॉडल बनाने के लिए आपको यहाँ पे लिखना रहेगा डीबी डॉट मॉडल, राइट, और यहाँ पे फिर आप उसकी जो भी क्रेडेंशियल्स है वो आप डिफाइन करोगे, जैसे कि आईडी होगी, मान लीजिए एक फील्ड होगी उसकी, तो डीबी डॉट यहाँ पे आपको लिखना है कॉलम, और यहाँ पे हो जाएगा डीबी डॉट इंटीजर रहेगा क्योंकि ये, और ये हमारा प्राइमरी की, और ये हो जाएगा आपका यूनिक यानी कि ट्रू, इस तरीके से। फिर आपका रहा यहाँ पर रहेगा फाइल नेम, और फाइल नेम के अंदर आपको यहाँ पर लिखना डीबी डॉट कॉलम, और आप यहाँ पर लिखोगे डीबी डॉट स्ट्रिंग, और स्ट्रिंग मान लीजिए आपकी यहाँ पर हो गई 200, मान लीजिए आप यहाँ पे कर लिए, और यहाँ पे नलेबल आपका फॉल्स रहेगा, परफेक्ट, ठीक है। तो आपने एक जो है फाइल यहाँ पे मॉडल बनाया, उसके मॉडल के अंदर एक आईडी आपने डिफाइन कर दी जो कि प्राइमरी की रहेगी, और यहाँ पे फाइल नेम रहेगा जिसके अंदर आपको इमेज का नाम आपको स्टोर करना रहेगा। ओके, ठीक है। अब आप यहाँ पे जो भी आपकी डेटाबेस की जो टेबल्स हैं वो आपको क्रिएट करना रहेगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे with app dot app context के साथ में आप जो है db dot create all कर सकते हो, है ना। तो जो भी यहाँ से डेटाबेस की जो टेबल्स हैं वो अब यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे, है ना। अब हमें क्या करना है कि अब हमें इमेज को अपलोड करना है, है ना। तो इमेज को अपलोड करने के लिए यहाँ पर हमें कोड लिखना रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एक फाइल के अंदर एक जो है वेरिएबल के अंदर इसको स्टोर कर लेते हैं जो भी हमारी इमेज है। तो उसके लिए हम लिखेंगे रिक्वेस्ट डॉट फाइल्स और यहाँ पे फाइल का नाम, है ना। तो अब ये वाला जो फाइल है वो आपको पता है, ये हमें, ये हमें एच टी एम एल से मिल रहा है, जो आप यहाँ पर देखोगे नेम के अंदर आ रहा है, है ना। यहाँ से वो हमारी फाइल का नाम पहुँच रहा है। तो ये जो फाइल का नाम है वो हमने एक यहाँ पे रखा और फिर हमने चेक किया कि ये फाइल अगर फाइल अगर मिल जाती है तो उस, उस केस में हमें क्या करना है कि हमें फाइल नेम हमें तैयार करना पड़ेगा, जो कि होगा फाइल डॉट नेम के हिसाब से, है ना, जो उसका नाम रहेगा। सॉरी, यहाँ पे फाइल नेम रहता है। तो यहाँ पर हमने फाइल का नाम ले लिया। अब हम इसको सेव करेंगे। तो यहाँ पर सेव करने के लिए अपलोड्स के अंदर आपको ओएस की भी आपको जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आप लिखोगे file dot save O S dot path dot join और फिर ज्वाइन कर दोगे आप जो आपने कॉन्फ़िग के अंदर आपने डिफाइन किया था ऐप डॉट कॉन्फ़िग और यहाँ पे अपलोड फोल्डर इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे फिर आप फाइल नेम आप पास कर दोगे कि किस नाम से आपको फाइल वहाँ पे मूव करना है। अब यहाँ पर जो ओ एस है इसको आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे इंपोर्ट ओ एस सेव, ठीक है, परफेक्ट। तो यहाँ पर क्या किया आपने, इंपोर्ट किया आपने ओ एस और यहाँ से जब भी यूज़र यहाँ पे कोई अपलोड करता है कोई भी इमेज, तो यहाँ पे क्या होगा कि फाइल डॉट सेव यानी कि यहाँ पर ये उसको मूव कर देगा और मूव करने के बाद वो क्या करेगा कि एक जो है न्यू फाइल एक वेरिएबल बना लेगा, ठीक है। अब इसके अंदर वो क्या करेगा कि जो आपका फाइल है यानी कि जो मॉडल है उसके फाइल नेम के अंदर ये आपका फाइल नेम आपका डाल देगा, यानी कि जो ये वाला फाइल नेम है, है ना, ये इसके अंदर डाला और फिर आप उसको डेटाबेस में आप सेव करोगे। तो उसके लिए आप लिखोगे D B dot session dot add और फिर आप यहाँ पर डालोगे न्यू फाइल और D B dot session dot commit और फिर आप इसको रिटर्न रिडायरेक्ट कर सकते हो होम पेज पर, है ना। ओके, अब ये रीडायरेक्ट हमने यहाँ पे इंपोर्ट नहीं किया तो वो भी हम यहाँ पे कर लेते हैं रिक्वेस्ट के बगल में। तो आप यहाँ पे लिखोगे रीडायरेक्ट, ठीक है, ये भी हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। अगर कुछ ऐसा नहीं होता तो आप यहाँ से रिटर्न कर सकते हो कि something wrong please try again. Okay, ठीक है, इसको सेव करते हैं। तो हमने अपलोड का यहाँ पे कोड लिख लिया। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं कि अपलोड फोल्डर के अंदर हम लोग सब कुछ सेव कर रहे हैं और सेव करने के बाद हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि जो भी उसकी फाइल है उसको हम लोग अपने डेटाबेस में भी यहाँ पे स्टोर कर ले रहे हैं। ये हमारा डेटाबेस का कोड हो गया और ये हमारा मूविंग का फोल्डर हो गया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि डेटाबेस का इंस्टेंस नाम से एक यहाँ पे डेटाबेस भी क्रिएट हो चुका है जो ये वाला कोड है यहाँ पर कर रहा है, है ना। डेटाबेस डॉट डी बी कहाँ से आ रहा है, वो यहाँ से आ रहा है, है ना। तो ये अपने आप ही आपका Flask यहाँ पे क्रिएट कर लेगा। ओके परफेक्ट। अब इसको सेव कर लिया हमने, यहाँ पर आते हैं, एक बार करते हैं इसको रिफ्रेश। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि अपलोड्स फोल्डर में कोई इमेज नहीं है, तो एक बार हम लोग यहाँ से चूज़ करते हैं एक इमेज। हमने यहाँ से इसको चूज़ किया, अब हम इसको करते हैं सबमिट।
ओके, कुछ प्रॉब्लम आ रही है, बोल रहा है कि you try to access file, file in the request file directory. Okay okay, एक प्रॉब्लम है यहाँ पर, हमने यहाँ पे मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा नहीं डाला। तो आप इमेज आप जो है सबमिट करो तो आपको मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा आपको यहाँ पे इनक्रिप्ट टाइप आपको ऐड करना पड़ेगा, ये वाला चीज़ है ना। इससे क्या होगा कि आ, जो आपकी इमेजेस हैं वो इनक्रिप्ट होकर के पहुँच जाएंगी वहाँ पे, ठीक है। तो अभी भी अपलोड्स यहाँ पे फोल्डर खाली है, आप देखोगे। इसको सेव करते हैं, बैक चलते हैं, एक बार करते हैं इसको फिर से रिफ्रेश, फिर से चूज़ करते हैं एक इमेज, हमने यहाँ पर चूज़ किया, इसको किया सबमिट, देखिए सेव हो गया है ना। यहाँ पे रिडायरेक्ट किया और यहाँ पर आप देखोगे एक इमेज भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, Flask एंड रिएक्ट जेएस, है ना। अब आप उस इमेज को आप फ्रंट एंड पे आप जो शो भी कर सकते हो। तो फ्रंट एंड पे शो करने के लिए क्या करना रहेगा कि आपको जो भी यहाँ पे इंडेक्स जो आपका मेथड है, यहाँ से आपको फाइल्स नाम से एक जो है वेरिएबल बनाना है और उसके अंदर जो भी फाइल है, file dot query dot all, आप यहाँ से गेट कर सकते हो और फिर आप यहाँ पे एच टी एम एल के अंदर आप जो पास भी कर सकते हो। तो उसके लिए आप यहाँ पे लिखोगे फाइल्स इक्वल, आप यहाँ पे लिखोगे फाइल्स करके, है ना। तो जो भी ये वाली फाइल्स हैं ये आपने फ्रंट एंड में पास कर दिया। अब आप फ्रंट एंड में अब आप इसको शो करोगे, यहाँ पे चलते हैं। आ, ऐसा करते हैं कि इसके लिए एक अलग से रो बना लेते हैं, जैसे ये वाली रो है, तो उसके लिए हम यहाँ पे लिखते हैं रो कॉल एस एम, मान लीजिए फोर की हमने बना लिया, है ना। अब आप यहाँ पे एक फोर लूप आप चलाओगे, उसके लिए आप यहाँ पे लिखोगे percentage percentage for image in files करके, और यहाँ पे आप एंड फोर कर दोगे, एंड फोर। अब आप यहाँ पे आप I M G tag आप जो है बना सकते हो, जिसके सोर्स में आप जो है यहाँ पे आ, जो आपकी सोर्स है इमेज की वो आप डालोगे। तो यहाँ पर अभी आपने सोर्स के लिए आपने कुछ बनाया नहीं है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक यूआरएल आपको बनाना पड़ेगा, जहाँ से आप बोल सकते हो अपलोडेड फाइल्स करके या फाइल करके, और यहाँ से आप जो है फाइल नेम आप जो पास कर दोगे उसका। तो आप यहाँ पर लिखोगे इमेज डॉट फाइल नेम करके, इस तरीके से, ठीक है। आ, अब आप यहाँ पे क्लासेस भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। आप यहाँ पर ऐड करोगे क्लास जो कि रहेगी आपकी मान लीजिए I am जी और I am G thumbnail करके, और फिर आप इसको क्लोज करते हैं यहाँ से। ओके, तो यहाँ पर हमने क्या किया कि हमने सबसे पहले यहाँ पे सोर्स ऐड किया, और सोर्स ऐड करने के बाद हमने इसके अंदर एक जो क्लास ऐड कर दी, ये दो चीज़। अब यहाँ पे जो सोर्स हमने जो हमने ऐड किया हुआ है अपलोडेड फाइल्स करके, ये आपको एक यू आर एल बनाना पड़ेगा इसके लिए भी, है ना। तो यहाँ पे आप क्या करोगे कि इसके अंदर आप एक यू आर एल आप जब बनाओगे फिर से, तो यहाँ पर मान लीजिए एक आप राउट बनाते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना रहेगा ऐप डॉट राउट और यहाँ पे अपलोडेड फाइल, और यहाँ पर लास्ट में आपको एक फ़ाइल भी चाहिए होगी, तो आप यहाँ पे लिखोगे फाइल नेम, क्योंकि आपको फाइल नेम वहाँ से मिलने वाला है। अब आप यहाँ पर आओगे डेफ अपलोडेड फाइल और यहाँ पे आप जो है फाइल नेम अपलोडेड फाइल। अब आप यहाँ से आप रिटर्न करोगे, है ना, सेंड फ्रॉम डायरेक्टरी, ठीक है। इसके अंदर आप पास कर दोगे ऐप डॉट कॉन्फ़िग के अंदर से जो भी आपका अपलोड फोल्डर है वो, और फिर आप यहाँ पे फाइल नेम आप पास कर दोगे कि मुझे ये वाली फाइल चाहिए। तो सेंड फ्रॉम डायरेक्टरी इसको आपको टॉप पे इंपोर्ट करना रहेगा, तो मैं यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, ओके। और यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो भी आपकी फ़ाइल यहाँ से मिलती है, फाइल का नाम, वो हम यहाँ से उठा रहे हैं और फिर इसको हम यहाँ से भेज दे रहे हैं। इसको सेव करते हैं, वापस से अपने ब्राउज़र पे चलते हैं, इसको यहाँ पर करते हैं रिफ्रेश, ओके। कोई इमेज हमें अभी दिख नहीं रही है, बल्कि यहाँ पर इमेज होनी चाहिए थी। ओके, हमने यहाँ पे सेव नहीं किया है इसको, आप देखोगे, आप इसको सेव करें, यहाँ पे चलते हैं, इसको करते हैं रिफ्रेश, तो देखिए एक फाइल आपको दिख रही है, परफेक्ट। अब हम यहाँ से थोड़ा सा मार्जिन ले सकते हैं वैसे, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ मार्जिन टॉप, लेट से फोर है। हम इसको रिफ्रेश करते हैं तो अभी देखिए बिल्कुल परफेक्ट आपकी इमेज यहाँ पर दिख रही है। एक और हम लोग इमेज सेलेक्ट करते हैं, हमने इस बार सेलेक्ट किया लेट से ये वाली और हमने इसको सेव किया, देखिए दूसरी इमेज भी आ गई आपकी। ओके, अब हम क्या करते हैं कि अब हम इस इमेज को हम लोग डाउनलोड भी कर सकें, ऐसा भी हम लोग बना देते हैं, है ना। तो डाउनलोड करने के लिए भी आपको सेम ही ऐसे ही करना पड़ेगा जो भी आपने यहाँ पर किया हुआ है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर ए टैग बनाना पड़ेगा, ए एच आर ई एफ के अंदर आपको पास करना पड़ेगा जो भी यू आर एल है डाउनलोड का, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखोगे यू आर एल फॉर, आप यहाँ पर लिखोगे मान लीजिए डाउनलोड आई डी रहेगी बेसिकली डाउनलोड के लिए, तो उसके लिए आप यहाँ पर लिखोगे फाइल आईडी इक्वल और यहाँ पे आप लिखोगे इमेज डॉट आई डी करके, है ना, जो भी उसकी इमेज रहेगी। तो यहाँ पर इमेज हमने इसलिए लिखा बिकॉज यहाँ पर हमने इमेज लिया हुआ है। आप इसको फाइल भी ले सकते हो, आप वो आपके ऊपर है। और आप यहाँ पे क्लास बना सकते हो। तो मान लीजिए क्लास के लिए हमने यहाँ पे लिखा B T N, B T N S M, B T N, let's हमने डार्क ही रखा और फिर हम इसको क्लोज कर सकते हैं। आप यहाँ पे लिख सकते हैं डाउनलोड, ओके, ठीक है। इसको सेव करते हैं, वापस से अगर हम इसको करते हैं यहाँ पर रिफ्रेश तो अभी एरर देगा बिकॉज यहाँ पर डाउनलोड टाइप का कोई मेथड हमने बनाया नहीं है बेसिकली यहाँ पर। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसी चीज़ को हम लोग यहाँ से डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पे हमें फाइल नेम तो नहीं मिलेगा बट हमें यहाँ पे इंटीजर टाइप में हमें फाइल की आईडी ज़रूर मिलेगी। तो आप यहाँ पे आप लिख सकते हो कि इंट फाइल आईडी इस तरीके से, है ना। फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड आपको लिखना है, तो आप यहाँ पे कर रहे हो डाउनलोड, यहाँ पे आपको फाइल आईडी मिलेगी, तो आप यहाँ पे लिखोगे फाइल आईडी, ओके ठीक है, परफेक्ट। सबसे पहले हम यहाँ पे फाइल गेट कर लेते हैं, तो आपको यहाँ पे लिखना file dot query dot get और 404 का एरर, है ना, दोनों में से कोई एक आपको मिलेगा। तो आप यहाँ पे फाइल आईडी आप यहाँ पे पास कर सकते हैं।
अगर यहाँ पे फाइल अगर उसे नहीं मिलती है इस फाइल आईडी से तो वो 404 का एरर यहाँ पे रेज कर देगा, है ना। और फिर आप रिटर्न कर सकते हो यहाँ पे, और रिटर्न करने के लिए आप यहाँ पर सेम यही चीज़ आप यहाँ से रिटर्न कर सकते हो। मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ पे सेंड फ्रॉम डायरेक्टरी, ओके। आप यहाँ पर ये चीज़ पास कर रहे हो, फाइल का नाम आप यहाँ पे पास कर रहे हो जो कि यहाँ पे फाइल डॉट फाइल नेम रहेगा, है ना। और आप एज अटैचमेंट भेजना चाहते हो, राइट, तो आप यहाँ पर एज एज अटैचमेंट भेजना चाहते हो जो कि यहाँ पर ट्रू रहेगा, ठीक है, ताकि वो उसको डाउनलोड कर सके। तो यहाँ से हमने ये सब चीज़ें भेज दी हैं, तो जो भी चीज़ें हैं अब हमने यहाँ पे कर लिया। मैं इसको करते हुए फिर से रिफ्रेश, तो देखिए डाउनलोड का बटन आ रहा है, परफेक्ट। अब अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए एक फाइल आपकी डाउनलोड हो गई, है ना। दूसरे पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, दूसरी फाइल आपकी डाउनलोड हो गई। तो इस तरीके से आप जो फाइल को आप जो डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे आप डिलीट का भी ऑप्शन आप डाल सकते हो। तो डिलीट का डालने के लिए आपको क्या करना रहेगा कि आप यहाँ पर आइए और यहाँ जहाँ से आप इमेज आप लोड कर रहे हैं, यहाँ पे ए टैग आपने बनाया, यहीं पर आप इसको डुप्लीकेट कर लीजिए और यहाँ पर डाउनलोड की जगह आप जो है डिलीट कर लीजिए यहाँ पे बस, ठीक है। और यहाँ पर आप कुछ चेंजेस और कर लीजिए, जैसे कि डार्क की जगह पे आप जो है डेंजर बना लीजिए इसको, ताकि रेड में दिखे, और यहाँ पे आप जो है डिलीट आप कर सकते हैं। ओके, इसको सेव करते हैं। अब हमें यहाँ पे एक और आपको बनाना रहेगा, मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड की जगह पे आपको लिखना रहेगा डिलीट का, बिकॉज हम लोग डिलीट कर रहे हैं, और यहाँ पे फाइल आईडी आपको मिलेगी, और यहाँ फोल्डर का नाम भी, अरे सॉरी, जो आपका मेथड है वो भी आपका डिलीट हो जाएगा, यहाँ पे जो फंक्शन आपने बनाया हुआ है। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले आपको फाइल गेट करनी पड़ेगी। तो आपने यहाँ पे फाइल गेट की कि भाई आपको मिलती है या फिर 404 का आप एरर रेज करो। उसके बाद आप यहाँ पे फाइल नेम एक जो है वेरिएबल भी बना सकते हो, है ना। उसके अंदर आप फाइल डॉट फाइल नेम इस तरीके से आप डाल दोगे, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें जो हम इमेज डिलीट कर रहे हैं उसको हमें यहाँ से फोल्डर से भी डिलीट करना पड़ेगा, है ना। तो आप फोल्डर से आप जो डिलीट करने के लिए आप जो लिखोगे यहाँ पे फाइल पाथ, जो भी आपका पाथ रहेगा, तो आप यहाँ से लोगे ओ एस के थ्रू, तो O S dot path join करके, और यहाँ पर आप ऐप डॉट कॉन्फिग के अंदर से जो भी आपका अपलोड फोल्डर है वो आप पास कर दोगे, और साथ ही आप यहाँ पे फाइल का नाम, है ना, जो आपको फाइल चाहिए। तो यहाँ पर हमने फाइल नेम इसलिए लिया हुआ था कि हमने यहाँ पर इसको पास कर दिया। अब हम इसको यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर लिखोगे ओ एस डॉट रिमूव और यहाँ पे आप जब फाइल पाथ आप उसका पास कर दोगे तो जो भी वहाँ पर फाइल होगी वो उसको रिमूव कर देगा। अब हम इसको डेटाबेस से भी रिमूव करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर लिखोगे D B dot session dot delete और यहाँ पर आप जो है फाइल आप पास कर दोगे। अब ये वाली फाइल कौन सी है, ये वाली फाइल हमारी ये वाला वेरिएबल है, आप देखोगे, है ना, जो भी हमने यहाँ से फाइल गेट की है उसको हमने डिलीट कर दिया, और फिर आप उसको लिखोगे D B dot session dot commit इस तरीके से, ओके, इसको सेव करते हैं, वापस से हम चलते हैं अपने ब्राउज़र पे, इसको करते हैं एक बार फिर से रिफ्रेश। देखिए डिलीट का भी बटन आ रहा है। अब अगर मुझे डिलीट करना तो मैंने यहाँ पे डिलीट पे क्लिक किया। ओके, अभी मना कर रहा है, delete delete and file ID. एक बार फिर से इसको रिफ्रेश करते हैं। ओके, इमेज यहाँ से डिलीट हो गई। ओके ठीक है, परफेक्ट। यहाँ पे क्या हो रहा है कि वो उसको डिलीट करने के बाद उसको रिटर्न नहीं कर रहा है। सॉरी, यहाँ पे ये वाला कोड हमने यहाँ पे चेंज नहीं किया, बल्कि यहाँ पर हमें रिटर्न रीडायरेक्ट करना रहेगा, है ना। तो आप यहाँ पे रिटर्न रीडायरेक्ट आप उसको होम पेज पे आप यहाँ पे कर दोगे फिर से, ठीक है। इसको सेव करते हैं और वापस से अगर हम यहाँ पे चलते हैं, एक बार करते हैं इसको रिफ्रेश। मैंने इसको डिलीट किया, देखिए इमेज डिलीट हो गई। अब हमने इमेज यहाँ से डिलीट कर दिया तो हमारा जो अपलोड्स फोल्डर है वो भी देखो खाली हो गया। तो अब हम यहाँ से इमेजेस अगर हम सेलेक्ट करें, फिर से हमने इसको सेलेक्ट किया, सबमिट किया, देखिए यहाँ पर हम सभी इमेजेस को यहाँ पे देख पा रहे हैं। यानी कि हम आसानी से जितनी भी इमेजेस चाहें हम यहाँ से सेलेक्ट करके हम यहाँ से इसको अपलोड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ईजिली मैं यहाँ से अपलोड कर पा रहा हूँ, है ना। अगर आप इन इमेजेस को अगर आप डिलीट भी करना चाहें तो भी आप जो आसानी से आप जो कर पाएंगे इसको। तो मान लीजिए मुझे किसी इमेज को डिलीट करना है, तो मान लीजिए मुझे फर्स्ट वाली को डिलीट करना है, तो मैं यहाँ पर डिलीट पे क्लिक करूँगा, अभी डिलीट हो गई और वापस हम लोग यहाँ पर आ गए, है ना। तो ये हमारा हो गया Flask के अंदर एक पूरा tutorial कि कैसे हम लोग एक इमेज अपलोडर यानी कि image gallery हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। आ, कोड बहुत आसान है, अगर आपने पूरा फॉलो किया होगा तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। आप इसके अंदर एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं कि मैं यहाँ से मल्टीपल इमेजेस मैं यहाँ से सेलेक्ट कर पाऊँ, है ना, ये आपको ऐड करना है। तो आप कैसे करेंगे वो आप देखिए, ये आपके लिए एज अ होमवर्क टाइप का है कि आप इसको कोशिश करें। अगर नहीं होता तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसको जरूर जवाब दूंगा।